अस्सलाम आज हम फोर्थ क्लास का मैथ का समर पैक सॉल्व करेंगे, जिसमें हमारी फ़र्स्ट एक्टिविटी दी गई है फिलिंग the blanks. और इसमें फिलिंग the blanks में हमें तीन कॉलम दिए गए हैं, प्रेडिसेसर नंबर, नंबर और सक्सेसर नंबर। प्रेडिसेसर नंबर का मतलब होता है पहले वाला नंबर, जो हमें नंबर दिया गया है उससे पहले नंबर कौन सा आता है हमने वो यहाँ पे राइट करना है, और सक्सेसर में बाद वाला नंबर। अब फर्स्ट कॉलम में हमें दिया गया twenty three thousand seven hundred sixty five, तो प्रेडिसेसर में हमने इससे पहले वाला नंबर राइट करना है और सक्सेसर में हमने इसका बाद वाला नंबर राइट करना है। इसमें हमने इस नंबर में हमने लास्ट डिजिट को देखना है, जो यूनिट कॉलम में होता है हमारा लास्ट डिजिट, हमने वो देखना होता है कि इसका प्रेडिसेसर नंबर राइट करना होता है और सक्सेसर नंबर, ठीक है। बाकी जो डिजिट होते हैं वो सेम वैसे ही लिखने होते हैं, सिर्फ हमने लास्ट कॉलम वाले में देखना है, यूनिट कॉलम में देखना है कि कौन सा हमें नंबर दिया गया है। यहाँ पे फर्स्ट में हमें नंबर दिया गया है, उसका लास्ट डिजिट है फाइव, तो फाइव से पहले हम काउंटिंग में अगर देखें तो हमारे पास फोर आता है, फोर के बाद फाइव आता है, फाइव के बाद सिक्स, यानी कि अगर हम इसको सॉल्व मैंने यहाँ पे किया हुआ तो यहाँ पे देखते हैं, देखिए यहाँ पे लास्ट डिजिट हमारे पास फाइव था, तो हम मैंने प्रेडिसेसर नंबर में फोर राइट किया है, क्योंकि अगर हम काउंटिंग करें तो काउंटिंग के मुताबिक हमारा फाइव से पहले फोर आता है और फाइव के बाद सिक्स आता है, बाकी सारे डिजिट्स हम वैसे लिखेंगे, ठीक है। तो प्रेडिसेसर में मैंने राइट किया है twenty three thousand seven hundred sixty four और सक्सेसर में राइट किया twenty three thousand seven hundred sixty six, क्योंकि सिक्सटी फाइव था तो हमने सिक्सटी सिक्स राइट किया है बाद के वाला नंबर। सेकंड में कॉलम में हमें दिया गया प्रेडिसेसर नंबर दिया गया है, हमने यहाँ पे नंबर भी राइट करना है और सक्सेसर नंबर भी राइट करना है। प्रेडिसेसर यानी पहले वाला नंबर अगर twelve thousand two hundred thirty five है तो it means हमारे पास number twelve thousand two hundred thirty six होगा, तो ही उसका पहले वाला नंबर फाइव आ रहा है, यानी लास्ट डिजिट को देखेंगे तो अगर फाइव आ रहा है तो यहाँ पे सिक्स होगा। और सक्सेसर नंबर में हम twelve thousand two hundred thirty five sorry thirty seven write करेंगे, क्योंकि हमें नंबर हमारा क्या आ रहा है थर्टी सिक्स, तो उसके बाद थर्टी सेवन आता है। थर्ड कॉलम में देखेंगे हमारे पास one thousand and ninety eight number दिया गया, हमने इसका प्रेडिसेसर नंबर भी राइट करना है और सक्सेसर नंबर भी राइट करना है, यानी पहले वाला नंबर भी राइट करना है और बाद वाला नंबर भी राइट करना है। तो जब हम इसका राइट करेंगे तो one thousand nine hundred sorry ninety seven आएगा और इसमें वन थाउजेंड नाइन्टी एट है और one thousand ninety nine. Successor number में बाद वाला नंबर आता है और प्रेडिसेसर में पहले वाला हमने राइट किया। एट से पहले सेवन आता है। लास्ट हम डिजिट को देखेंगे, यूनिट पर जो डिजिट होता है उसको देखना है हमने, उसका हमने प्रेडिसेसर नंबर भी उसी का राइट करना है और सक्सेसर नंबर भी। इसी तरह से बाकी भी हम आपने सॉल्व करने हैं, इसी तरह से सॉल्व करने हैं। और अब हम करेंगे सेकंड एक्टिविटी। हमारी सेकंड एक्टिविटी है write the number in expand form. किसी भी नंबर को एक्सपेंड करने के दो मेथड हो सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे दोनों मेथड से क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, तो बाकी आप लोगों ने खुद इसको देख के करना है। फर्स्ट में देखें हम इनको प्रोडक्ट फॉर्म में राइट कर सकते हैं, एक्सपेंड कर सकते हैं। Forty one thousand nine hundred sorry four hundred ninety three है, तो हम प्रोडक्ट फॉर्म में जब करेंगे तो फोर्टी वन थाउजेंड सेपरेट हमने एडिशन के सैम्पल से इनको करना होता है। Four hundred plus ninety plus three, three हमने इसलिए किया क्योंकि यूनिट कॉलम में हमारे पास सिंगल वैल्यू होती है, यूनिट वैल्यू होती है, तो उसमें इसलिए हमने थ्री को वन से मल्टीपल किया है, तो हमारे पास थ्री आया है। और सेकंड इसमें देखें, सेकंड एग्जांपल मैंने सॉल्व की है twenty thousand and seventy five था, तो ट्वेंटी थाउजेंड है तो ये टेंस वैल्यू है, इसको हम सेपरेट फॉर्म में भी कर सकते हैं, यानी कि मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। टू को हम टेन थाउजेंड से मल्टीपल करेंगे तो हम बाद <clears throat> उसके बाद प्लस, प्लस के बाद ज़ीरो को हम थाउजेंड से मल्टीपल करेंगे तो ज़ीरो ही होता है। ज़ीरो को किसी भी नंबर से जब मल्टीपल करते हैं तो हमारा आंसर ज़ीरो ही आता है। तो यहाँ पे हम रीड इसको एक साथ करते हैं ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद हमारा हंड्रेड कॉलम भी ज़ीरो है तो हम हंड्रेड को ज़ीरो से ही मल्टीपल करेंगे, प्लस सेवन को मल्टीपल हम टेन से करेंगे और प्लस लगा के फाइव को मल्टीपल वन से करेंगे, क्योंकि सेवन टेंस कॉलम में आता है तो टेंस में हमारे पास दो डिजिट्स होते हैं और यूनिट कॉलम में हमारा सिंगल वैल्यू होती है तो फाइव को हम वन से मल्टीपल करते हैं। ये दो मेथड हैं जिसके ज़रिए से हम किसी भी नंबर को एक्सपेंड कर सकते हैं।